Hello everyone, last class में हम लोग work power energy का कुछ क्वेश्चन देख लिए थे। आज भी हम लोग कुछ क्वेश्चन देखेंगे, कुछ numericals देखेंगे। ये सारे numericals जेई के प्रीवियस ईयर के numericals हैं, यानी कि जेई के एग्जाम में इससे पहले आए हैं। जैसे कि जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है, ये फर्स्ट क्वेश्चन आपको JEE main 2019 क्लियर उसका है, ठीक है। अब यहाँ इसका सॉल्यूशन देखते हैं कि कैसे सॉल्व होगा। देखो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या करना है, बोल रहा है कि force acts on a two K G object, है ना। A force acts on a two K G object, यानी कि कोई दो के जी का एक ऑब्जेक्ट है, एक दो के जी का आप ऑब्जेक्ट बना लीजिए। किसी भी क्वेश्चन में आपको डायग्राम बनाने की कोशिश करनी है, ठीक है। So that its position is given as a function of time, यानी कि जिसका फंक्शन है डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन वो दे रखा है आपको x बराबर three t square plus five, यानी कि क्वेश्चन बोल रहा है कि इस दो के जी के ऑब्जेक्ट पर कुछ फोर्स वगैरह लग रहा होगा, ठीक है, और उस फोर्स के लगने के कारण इस बॉडी का, दो के जी वाले बॉडी का ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हुआ है, और वो जो डिस्प्लेसमेंट है वो टाइम पर डिपेंड कर रहा है। किस तरह से डिपेंड कर रहा है, तो कुछ इस तरह से डिपेंड कर रहा है, x बराबर three t square plus five. आपसे पूछ रहा है what is the work done, clear, यानी कि आपसे work फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है इस फोर्स के कारण, जो फोर्स इस दो के जी वाले ऑब्जेक्ट पे लग रहा था, जिसके कारण डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इस बॉडी का, और डिस्प्लेसमेंट टाइम के फंक्शन में हो रहा है, ठीक है। फर्स्ट फाइव सेकेंड में क्या होगा ये आपसे पूछ रहा है, क्लियर। अब यहाँ देखेंगे, इसके लिए हमको work फाइंड आउट करना है, रिलेशन टाइम का दिया है, यानी कि जो टाइम का कंडीशन है वो आपको दे रखा है, टाइम का लिमिट कहाँ से कहाँ तक, तो जीरो टू फाइव सेकेंड, ठीक है। work फाइंड आउट करना है तो work फाइंड आउट करने के लिए अपने को जो फंडामेंटल फार्मूला है उस पे जाएंगे, तो work डन बराबर होता है एफ एस कॉस थीटा, या फिर लिख सकते हैं integration of F D S, या फिर लिख सकते हैं work डन बराबर change in kinetic energy, clear. तो यहाँ पर ऐसा कुछ थीटा वगैरह डिफाइन नहीं है, तो इस फार्मूला पे ज़्यादा हम लोग नहीं सोच सकते, हम लोग इस दोनों फार्मूला पे सोच सकते हैं। इसमें जो ये वाला फार्मूला है, ये जो work energy theorem है कि work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, इसको ज़्यादा आसानी से हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्लियर। तो हम यहाँ पर work energy theorem ही अप्लाई करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग लिखेंगे हाफ एम work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, यानी कि kinetic energy final minus kinetic energy initial, तो half M V final square minus half M V initial square, clear. Work done बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, यानी कि final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो इसके लिए आपको मास चाहिए, है ना। इस पूरे कंसेप्ट को अप्लाई करने के लिए आपको क्या चाहिए, तो मास पता होना चाहिए। मास दे रखा है क्वेश्चन में टू के जी है इस बॉडी का मास।
फाइनल वेलोसिटी और इनिशियल वेलोसिटी चाहिए, वो कैसे निकलेगा? तो उसके लिए यहाँ देखिए x बराबर three t square plus five लिख दिया, यानी कि डिस्प्लेसमेंट और टाइम का रिलेशन दे दिया है। तो यहाँ से हम लोग वेलोसिटी निकाल सकते हैं। अगर इस डिस्प्लेसमेंट को टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दें तो वेलोसिटी निकल जाएगा, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन आप खुद करें, थ्री कांस्टेंट बाहर जाएगा बाबू, टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा टू टी, यानी कि टोटल डिफ्रेंशिएशन होने वाला है सिक्स टी, और प्लस फाइव, तो फाइव कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो। तो यहाँ से वेलोसिटी का जो रिलेशन आ गया वो आ गया सिक्स टी, ठीक है। तो at t equal to zero, जब टाइम की वैल्यू कितनी है, जीरो है, तो वेलोसिटी इनिशियल हो जाएगा और कितना हो जाएगा, तो सिक्स इंटू ज़ीरो यानी कि ज़ीरो मीटर पर सेकेंड, और at t equal to five second velocity final हो जाएगा और ये हो जाएगा six into five, six into five यानी कि आपसे ये हो जाएगा कितना, थर्टी मीटर पर सेकेंड। इसको मान लीजिए आप इक्वेशन नंबर वन। अब यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि फ्रॉम वन, अपने को तो वर्क डन बोला था फाइंड आउट करने, लेकिन हम डायरेक्ट work नहीं निकाल करके चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकाल रहे हैं, और जो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होगा वही work हो जाएगा। तो वर्क डन बराबर एम बाई टू को कांस्टेंट की तरह बाहर कर लिए, फाइनल वेलोसिटी कितना थर्टी, तो थर्टी का square minus initial velocity zero, तो ज़ीरो का स्क्वायर, मास कितना है तो two by two into nine hundred, तो फाइनल जो आपका वर्क डन आ गया वो आ गया नाइन हंड्रेड जूल। बहुत आसान क्वेश्चन, ठीक है, डी ऑप्शन। इसी क्वेश्चन को अगर आप चाहते हैं, ये एक पहला मेथड हुआ है ना, इस क्वेश्चन को अगर आप थोड़ा सा और दिमाग लगाएं तो एक और मेथड है उससे भी आप कर सकते थे, वो कौन सा, तो ये वाला फार्मूला है ना। मेथड टू के लिए क्या करना पड़ेगा देखेंगे यहाँ पर। मेथड टू के लिए हमको अप्लाई करना है वर्क डन बराबर integration of F D S, integration of F D S. ये फार्मूला अप्लाई करते हैं अपन तब जब फोर्स क्या होना चाहिए, वेरिएबल होना चाहिए। तो उस कंडीशन में यानी कि वर्क डन बराबर इंटीग्रेशन ऑफ फोर्स का जगह हम लोग लिख सकते थे मास इंटू एक्सेलरेशन, और ये जो डी एस यानी कि डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट एक्स एक्सिस पर है इसलिए यहाँ पर लिख दे रहे हैं डी एक्स। मास तो पता है, एक्सेलरेशन नहीं पता। एक्सेलरेशन कैसे आएगा, तो एक्सेलरेशन आप निकाल सकते हैं, यहाँ ध्यान से देखें कैसे निकलेगा। देखो यहाँ से v बराबर हमने पहले ही निकाला है dx by D T, v बराबर dx by D T और dx by D T की वैल्यू कितनी है सिक्स टी। तो यहाँ से फर्दर आप dx बराबर लिख सकते हैं six t d t, six t d t, d x की वैल्यू निकल गई। और इसी वेलोसिटी को अगर आप फिर से डिफ्रेंशिएट कर दें d v by D T, तो यहाँ से इसका डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा सिक्स, यानी कि एक्सेलरेशन भी आपको मिल गया और डी एक्स का वैल्यू भी आपको मिल गया। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, वर्क डन बराबर integration of F D X, force को हमने एम ए लिख लिया, डिस्प्लेसमेंट एक्स एक्सिस पर था तो एक्स एक्सिस लिख लिए।
इस पूरे इक्वेशन को आपको टाइम के टर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि work निकालने के लिए जो कंडीशन है वो टाइम डिपेंडेंट है, यानी कि टाइम का लिमिट दे रखा है। तो इस इक्वेशन को टाइम के टर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसके लिए डी एक्स बराबर सिक्सटी डी टी यहाँ से उठा के इसमें पुट करिए। तो यहाँ से देखिएगा work डन बराबर मास कांस्टेंट है, कितना है दो के जी, टू को बाहर कर लेते हैं। एक्सेलरेशन पे भी ध्यान दो, ये कितना है सिक्स, तो यहाँ पे लिख रहे हैं integration of two into six into six t d t, d x बराबर सिक्स टी डी टी, छः एक छत्तीस दूना बहत्तर, यानी कि आप यहाँ से सेवेंटी टू बाहर कर दिए, integration of T D T, ठीक है, integration of T D T. यहाँ पे देखना अब work डन बराबर सेवेंटी टू इधर है ना, यहाँ पे है आपको integration of T D T, limit कहाँ से कहाँ तक, तो लिमिट है आपका जीरो से लेके फाइव, लिमिट है आपका कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के फाइव तक लिमिट है। क्लियर। अब ये जो जीरो से लेकर के फाइव तक लिमिट है, इस लिमिट को आप अप्लाई करिए, और जैसे आप इस लिमिट को अप्लाई करेंगे तो लिमिट अप्लाई करने के बाद आप वहाँ से आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। पहले इंटीग्रेशन कर लीजिए, और इंटीग्रेशन करते ही जो है सो लिमिट अप्लाई करके यहाँ से ना six into six seven thirty six, thirty six into two seventy two बाहर, integration of T D T, T का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा T square by two, zero से लेके फाइव, और पहले से बाहर में कितना है तो सेवेंटी टू। जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ से आपको work डन बराबर नाइन हंड्रेड जूल ही मिलने वाला है। क्लियर। तो इससे भी आप सॉल्व कर सकते थे, जब आप वैल्यू पुट करते तो उतनी ही वैल्यू आती जितनी आपको अभी दिख रही है। ठीक है, नाइन हंड्रेड जूल ही आपको आंसर आएगा। यहाँ से जब आप लिमिट पुट करिएगा, फाइव पुट करो, यहाँ टू से कैंसिल करेंगे थर्टी सिक्स, फाइव पुट करिए तो फाइव का square twenty five, thirty six into आप जो है सो ट्वेंटी फाइव करिए। क्लियर। और thirty six into twenty five जैसे आप करिएगा, समझ गए, तो thirty six into twenty five करते आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, कैलकुलेट करने पर आपको दिख जाएगा कि वो नाइन हंड्रेड जूल आ रहा है। समझ गए। तो ये दोनों मेथड था, जब आप work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी लगा सकते थे या work डन बराबर integration of F D S apply कर सकते थे, दोनों ही मेथड से आप इसको प्रूव कर सकते थे। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो इसी तरह से हम लोग <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर टू, ये भी आपको JEE main two thousand nineteen का है। ठीक है, इस पे ध्यान देंगे आप। क्वेश्चन नंबर टू पे ध्यान दो, क्या बोल रहा है, block of mass M is kept on a platform. ये एक ब्लॉक है जिसका कि मास एम है और इसको इस प्लेटफॉर्म पे रख दिया गया। ठीक है, विच स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, ये पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट है, विच स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, यानी कि ये जो प्लेटफॉर्म पर, ये प्लेटफॉर्म के साथ जो ये ब्लॉक मूव करना स्टार्ट किया है, ये रेस्ट में था पहले, यानी कि initial velocity zero, initial velocity कितना जीरो, कब, तो स्टार्ट्स फ्रॉम, स्टार्ट हुआ है मोशन, यानी कि एट टाइम T equal to zero, clear, with constant acceleration. यहाँ पर क्लियर लिख दिया है कांस्टेंट एक्सेलरेशन कितना, जी बाई टू। अगर यहाँ कांस्टेंट नहीं भी लिखता तो भी हमको दिख रहा था कि एक्सेलरेशन कितना है, जी बाई टू है, तो कांस्टेंट ही होगा। तो ऐसा क्यों किया गया, कांस्टेंट क्यों लिखा गया, सो समझ लीजिए। जब ए बराबर जी बाई टू लिख दिया है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन देखते ही अपने दिमाग में तीन चीज़ आना चाहिए, तीन इक्वेशन। एक तो v बराबर u plus ए टी, दूसरा s बराबर u t plus half A T square, और तीसरा v स्क्वायर बराबर u square plus two A S. ये तीनों इक्वेशन तब अप्लाई करते हैं जब एक्सेलरेशन क्या होता है, कांस्टेंट होता है। क्लियर है? तो उस कंडीशन में यहाँ देखिएगा work done by normal reaction, आपसे पूछ रहा है नॉर्मल रिएक्शन यानी कि नॉर्मल फोर्स के कारण work डन, ठीक है। तो यहाँ देखो हम इसी में कर रहे हैं, यहाँ से नॉर्मल फोर्स इस बॉडी का कहाँ लगेगा, ऊपर की तरफ। नॉर्मल फोर्स इस बॉडी का कहाँ लगेगा, ऊपर की तरफ। वेट फोर्स कहाँ लगेगा, बॉडी के सेंटर से अर्थ के सेंटर की तरफ, वर्टिकली डाउनवर्ड, यानी कि एम जी। मतलब इस बॉडी पर, ये जो एम मास का बॉडी है, इस एम मास के बॉडी पर नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ, वेट फोर्स नीचे की तरफ एम जी, और एक एक्सेलरेशन है जो कितना है, ए बराबर जी बाई टू। तो यहाँ पर हम नॉर्मल रिएक्शन के कारण अगर हमको work डन निकालना है कितना देर में, टी टाइम में, तो पहले हमको नॉर्मल रिएक्शन निकालना पड़ेगा, यही एक फोर्स निकालना पड़ेगा। तो नॉर्मल फोर्स बराबर क्या हो जाएगा सो देखेंगे। तो एक फोर्स ऊपर की तरफ, नेट फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन वाला कंसेप्ट लगाइए, Newton second law of motion, ठीक है। नेट फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एक फोर्स ऊपर की तरफ है तो प्लस, जो फोर्स ऊपर की तरफ होगा अलोंग पॉजिटिव वाई एक्सिस उसको प्लस लेंगे, तो ये प्लस में ये माइनस में, ठीक है। तो एन माइनस एम जी, यही दो फोर्स है और कोई फोर्स है नहीं। तो नेट फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन, तो मास इंटू एक्सेलरेशन यानी कि एन बराबर M G plus M G by two, यानी कि ये कितना हो गया आपको, तो three M G by two हो गया। क्लियर, ये जो हो गया वो आपको three M G by two हो गया। आप इसको मान सकते हैं इक्वेशन नंबर वन। यहाँ से आपको नॉर्मल रिएक्शन तो निकल गया, लेकिन work डन निकालने के लिए क्या चाहिए, तो डिस्प्लेसमेंट भी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से हमको साफ दिखाई दे रहा है कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, जो एक्सेलरेशन है मेरा वो क्या है, कांस्टेंट है। और अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है और टाइम का रिलेशन दिया है टाइम टी पे, तो क्यों ना हम डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए s बराबर U T plus half A T square लगा दें, क्योंकि ये फार्मूला एक्सेलरेशन कांस्टेंट होने पर ही लगता है। तो s बराबर u की वैल्यू ज़ीरो हो गई plus one by two into G by two into T square, तो ये हो गया आपको G T square by four, equation number two. अब यहाँ देखिए तो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ है बाबू, बॉडी का डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर के तरफ ही हो रहा है, क्या कि एक्सेलरेशन ऊपर के तरफ है, तो यहाँ थीटा दोनों के बीच कितना हो गया, जीरो डिग्री, यानी कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल जीरो डिग्री। तो यहाँ पर हो गया work डन बराबर normal force into S into cos theta, यानी कि N into S into cos zero degree, cos zero one है। work डन बराबर नॉर्मल रिएक्शन कितना आया, तो यह आ गया आपको three M G by two into, यहाँ से ये कितना हो गया, तो ये हो गया G T square by four, यानी कि जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा three M G square T square by eight joule. इतना आंसर आपको निकल के आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ये भी इजी क्वेश्चन है, इसको इसी मेथड से आपको करना होगा। जहाँ जहाँ हमको जितना एक्सप्लेन करना चाहिए वो आपको हम कर दे रहे हैं, पूरा डीपली एक्सप्लेन कर दे रहे हैं आपको हम, और जहाँ एक्स्ट्रा मेथड से भी बन सकता है वो भी कर देंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। क्या बोल रहा है कि particle which is experiencing a force, कोई पार्टिकल है जो एक फोर्स को फील कर रहा है, एक्सपीरियंस कर रहा है, कितना फोर्स है, तो three I minus twelve J. तो यहाँ लिख लीजिए, पहले आप फोर्स लिख लीजिए, फोर्स कितना, three I cap minus twelve J cap, यानी कि फोर्स वेक्टर के टर्म में दिया है। अंडर गोज अ डिस्प्लेसमेंट, कितना डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट दे रखा है फोर आई कैप। अब देखो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दिखते ही ना आपके दिमाग में आना चाहिए कि work निकाल सकते हैं, ठीक है, लेकिन पहले आगे क्वेश्चन पढ़ लीजिए। If the particle has kinetic energy three joule, यानी कि पार्टिकल के पास काइनेटिक एनर्जी भी है तीन joule at the beginning of displacement, यानी कि जब डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट हुआ, यानी कि जब मोशन स्टार्ट हुआ होगा, जहाँ से आप मोशन कंसिडर कर रहे होंगे वहाँ से जब डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट हुआ तो काइनेटिक एनर्जी थ्री जूल है, यानी कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जो है वो आपको दे रखा है थ्री जूल, तो आपसे फाइनल काइनेटिक एनर्जी मांगा जा रहा होगा। एक बार देख लेते हैं। तो आगे लिखा भी है कि what is the kinetic energy at the end of displacement, है ना, यानी कि जब डिस्प्लेसमेंट एंड हुआ तब कितना काइनेटिक एनर्जी है ये आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ से क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, फोर्स है, डिस्प्लेसमेंट है और काइनेटिक एनर्जी का चर्चा है, यानी कि आपको work energy theorem ही लगाना होगा। work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, यानी कि kinetic energy final minus kinetic energy initial. तो work डन कैसे निकलेगा, तो work डन निकालने के लिए फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का dot product, final kinetic energy हमको फाइंड आउट करना है और इनिशियल तो हमको दे रखा है थ्री, एफ डॉट डी करना है, इस दोनों का डॉट प्रोडक्ट करना है। डॉट प्रोडक्ट में आपने क्या सीखा है, तो आई कैप वाला आई कैप के साथ ही होगा, जे कैप वाला जे कैप के साथ और के कैप वाला के कैप के साथ। तो यहाँ आई कैप में देखिए थ्री है, यहाँ आई कैप में फोर है, यानी कि थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व।
और यहाँ जे है लेकिन यहाँ कोई जे नहीं है, यानी कि जे, जे कैप वाला जो कंपोनेंट है वो जीरो हो जाएगा, ठीक है, equal to kinetic energy final minus three, तो यहाँ से आ गया kinetic energy final equal to कितना, तो ट्वेल्व प्लस थ्री यानी कि फिफ्टीन जूल, ये आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि फाइनल काइनेटिक एनर्जी फिफ्टीन जूल। ये तीनों ही क्वेश्चन आपको JEE main two thousand nineteen का था, और भी क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, तब तक आप लोग इसको नोट कर लीजिए। चलिए अब क्वेश्चन नंबर इसको देखते हैं फोर को। ये भी जो क्वेश्चन है आपका, ये भी क्वेश्चन आपका JEE main two thousand eighteen का है, ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन। और इस टाइप के problems नीट वालों को भी स्पेशली करने चाहिए ताकि कंसेप्ट आपका बढ़िया बने। कहते हैं वो क्या बोल रहा है कि बॉडी ऑफ मास एम, यानी कोई बॉडी है जिसका कि मास कितना है, एम है, मूविंग फ्रॉम रेस्ट। यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि मूविंग कहाँ से, कंडीशन कहाँ से दिया है, रेस्ट से, so that its velocity varies as, यानी कि इसकी वेलोसिटी जो है वो स्टार्ट मूविंग फ्रॉम रेस्ट। तो स्टार्ट मूविंग फ्रॉम रेस्ट का मतलब क्या हो गया, तो स्टार्ट मूविंग फ्रॉम रेस्ट का मतलब हो गया at t equal to zero initial velocity कितना है, जीरो, ठीक है। स्टार्ट्स मूविंग फ्रॉम रेस्ट का मतलब हो गया at t equal to zero initial velocity कितना है, जीरो। और यहाँ जो वेलोसिटी का कंडीशन दे रखा है वो दे रखा है आपको ए अंडर रूट एस, ठीक है। आपको total work done find out करना है फर्स्ट टी सेकेंड में। कंडीशन ध्यान दीजिए यहाँ पर, फर्स्ट टी सेकेंड यानी कि work डन निकालने के लिए जो पैरामीटर है, जो लिमिट डिपेंड कर रहा है वो टाइम पे डिपेंड कर रहा है। After the start of the motion, यानी कि जब मोशन स्टार्ट हुआ उसके बाद टी सेकेंड तक मोशन हुआ होगा तब कितना work डन हुआ ये पूछ रहा है। तो work डन निकालने के लिए यहाँ पर दो तरीका है, या तो आप integration of F D S के सहारे जाइए या फिर work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के सहारे जाइए। इस दोनों ही मेथड को हम लोग ट्राई करने का कोशिश करेंगे जहाँ से आंसर आ जाए। चलिए पहले work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी को हम लोग ट्राई करके देखते हैं। यहाँ से देखना V बराबर ए रूट एस, जब work डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी आप लगाते हैं तो फॉर्मूला होता है final kinetic energy minus initial kinetic energy, यानी कि half M V square minus half M U square. तो यू तो दिख रहा है जीरो, मास एम चाहिए वो भी दिख रहा है कि बॉडी का मास एम है, तो अपने को क्या चाहिए, वी चाहिए, वेलोसिटी चाहिए। लेकिन जो work निकालना है वो टाइम के रिस्पेक्ट में निकालना है। यहाँ ऑप्शन में भी देखिए तो सब टाइम के फंक्शन में टी, टी एस, यहाँ पे टी के power T square, T square, T square है ना, तो सब टी स्क्वायर यानी कि टाइम के फंक्शन में work का जो है सो आंसर आएगा। और कंडीशन क्वेश्चन में बोल भी रहा है कि फर्स्ट टी सेकंड में work डन बताइए, यानी कि जो work निकालना है वो टाइम के रिस्पेक्ट में, यानी कि टाइम के कंडीशन पे निकालना है और हमको वेलोसिटी का ज़रूरत है। तो इसका मतलब है कि वेलोसिटी टाइम के फंक्शन में आएगा तभी work का आंसर टाइम के फंक्शन में आ पाएगा, काहे कि ई तो जीरो होना है पूरा का पूरा, यू तो जीरो हो गया ना, तो इसको पूरा को ही जीरो होना पड़ेगा, ये तो फिक्स हो गया है।
लेकिन यहाँ जो m है, मास m, ये तो क्वेश्चन में भी दे रखा है मास m, ई भी, ई, ई वैल्यू भी मिल गया, लेकिन वेलोसिटी कैसे मिलेगा? वेलोसिटी को तो टाइम के फंक्शन में लाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमको work चाहिए टाइम के फंक्शन में, समझ रहे हैं? तो इसके लिए यहाँ देखो velocity equal to A root S, यहाँ वेलोसिटी किस पे डिपेंड कर रहा है? डिस्प्लेसमेंट पर। ए जो है वो एक्सेलरेशन नहीं है, यहाँ ए कांस्टेंट है, ये जो ए है ये कांस्टेंट है, ये एक्सेलरेशन नहीं है। तो velocity equal to A root S, तो इसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। यहाँ वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन है, आपको इसको टाइम का फंक्शन बनाना पड़ेगा। क्लियर? तो टाइम का फंक्शन कैसे बनाएंगे? तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं v के जगह पर, यहाँ इसको लिख दो v बराबर D S by D T बराबर ए रूट एस। तो यहाँ से आप लिख सकते थे D S by under root S बराबर ए डी टी, दोनों साइड इंटीग्रेशन करिएगा। क्लियर? दोनों साइड इंटीग्रेशन करिएगा तो इंटीग्रेशन करने पर यह आ जाएगा टू रूट एस बराबर ए टी, यानी कि एस बराबर आ जाएगा A square T square by four. ठीक है ना। यहाँ से आपको जब इंटीग्रेशन करिएगा तो एस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ देखो अंडर रूट एस बराबर हो जाएगा A T by two, S, S निकालने के लिए रूट को स्क्वायर करना पड़ेगा, तो एस बराबर A square T square by four. यहाँ से आप चाहें ये जो एस है इसी को अगर आप डिफ्रेंशिएट कर दें तो फिर से आपको वेलोसिटी मिल जाएगा, है ना। टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा तो A square by four constant बाहर और टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू टी, तो ये टू से टू टाइम्स, तो ये कितना हो गया, तो ये हो जाएगा A square T by two, यानी कि यहाँ से हमारा वेलोसिटी बराबर यानी कि D S by D T बराबर आ गया A square T by two. तो अब जो वेलोसिटी है वो टाइम का फंक्शन बन चुका है। क्लियर? अब लिमिट पुट करो आराम से, तो at t equal to time equal to T second, यहाँ पर आपको कंडीशन ही दे रखा है टाइम इक्वल टू टी, कोई दो सेकेंड चार सेकेंड नहीं दिया है, टाइम की वैल्यू टी दे रखी है। तो यानी कि वेलोसिटी जो है वो सीधा सीधा हमको पुट करना पड़ेगा A square T by two. अब इसको उठा करके आप ज़रा वहाँ पुट करिए इसमें, इसको मान लो क्वेश्चन नंबर वन, तो यहाँ से लिखेंगे बाबू फ्रॉम वन work डन बराबर M by two, mass constant बाहर एम बाई टू, वेलोसिटी का यानी कि फाइनल वेलोसिटी का स्क्वायर, इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो था तो ये तो टर्म पहले जीरो हो गया है, इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा ए के पावर फोर टी स्क्वायर अब बाई फोर, तो यहाँ से आ गया एम ए के power four T square by eight joule, ये आंसर हो जाएगा। एक तो ये मेथड है, इससे भी आप work energy theorem वाले फॉर्मूला से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, यानी कि जो इसका आंसर आता वो सी ऑप्शन आता। दूसरा भी मेथड हम लोग ट्राई करके देखते हैं। यहाँ से work डन बराबर integration of एफ डी एस, ठीक है। यानी कि हम लोग लिख सकते थे work डन बराबर एफ के जगह एम ए और ये डी एस। इस पूरे फंक्शन को, इस पूरे फार्मूला को work डन बराबर एम ए डी एस को हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा टाइम के टर्म में। कैसे कन्वर्ट करेंगे सो देखो, यहाँ से देखो v बराबर D S by D T, यहाँ से हम चाहें तो डी एस बराबर लिख सकते हैं A square by two D T. तो एक तो डी एस मिल गया टाइम के टर्म में, मास कांस्टेंट है वो बाहर चला जाएगा, एक्सेलरेशन का ज़रूरत है। एक्सेलरेशन कैसे निकलेगा, तो जब आपको वेलोसिटी दे रखा है ए रूट एस, तो एक्सेलरेशन बराबर आप लिख सकते हैं, जब वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन होता है तब एक्सेलरेशन निकालने के लिए हमने आपको बताया है V D V by D S, यानी कि वी, तो we constant, we का वैल्यू, वेलोसिटी की वैल्यू कितनी है ए रूट एस इंटू, जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करिएगा तो ए कांस्टेंट बाहर चला जाएगा और रूट एस का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा one by two root S, तो रूट एस से रूट एस कैंसिल हो गया, तो यहाँ से एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई A square by two. Clear. तो यहाँ से एक्सेलरेशन भी आपको निकल गया। अब यहाँ पर आप इसमें पुट करिए तो work डन बराबर इंटीग्रेशन एम, एक्सेलरेशन कितना तो ए स्क्वायर बाई टू, और डी एस की वैल्यू कितनी तो ये है A square T by two D T. तो यहाँ से यहाँ देखो एम ए के पावर फोर और बाई फोर, work डन बराबर एम ए के पावर फोर बाई फोर बाहर और integration of T D T, limit zero से लेकर कहाँ तक, टी तक, और टी की वैल्यू कितनी टी स्क्वायर बाई टू, इस टी का integration T square by two, upper limit lower limit put करिएगा तो वापस से आपको इतना ही आंसर आएगा, एम ए के power four T square by eight. Clear. तो दोनों ही कंडीशन से, चाहे तो आप work energy theorem लगाइए या फिर work डन बराबर integration of F D S यानी कि वेरिएबल फोर्स वाला फार्मूला लगाइए, दोनों ही कंडीशन से आपको सेम आंसर आएगा। क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। फाइव में क्या बोल रहा है आपको, ये कोई JEE main 2017 का क्वेश्चन है। एफ बराबर आपको दे रखा है बाबू सिक्सटी, आपसे बोल रहा है work डन बताइए, है ना, कोई टाइम डिपेंडेंट फोर्स, तो ये टाइम पे डिपेंड करने वाला फोर्स है, एफ बराबर सिक्सटी क्वेश्चन में दिया है। एक्ट्स ऑन अ पार्टिकल, यानी किसी पार्टिकल पे काम कर रहा है, उस पार्टिकल का मास दे रखा है आपको वन के जी। If the particle starts from rest, यहाँ पर भी बोल दिया कि पार्टिकल अपना मोशन स्टार्ट कर रहा है कहाँ से, रेस्ट से, यानी कि at t equal to zero, initial velocity zero, है ना। और आपसे देखो work निकालना है और आपको वेलोसिटी का हिंट दे रहा है तो कहीं ना कहीं आपसे work energy theorem लगवाना चाहता है, ठीक है। तो आपसे फर्स्ट टी वन सेकेंड में पूछ रहा है, यानी कि at t equal to one second T equal to one second पर वेलोसिटी क्या होगी वो पहले निकालेंगे और फिर work energy theorem हम लोग अप्लाई कर देंगे। तो F बराबर हमने पढ़ा है एम ए बराबर सिक्सटी, यानी कि मास कितना दे रखा है क्वेश्चन में वन के जी, तो वन के जी पुट करने का कोई मतलब नहीं है। यहाँ लिखेंगे D V by D T बराबर सिक्सटी, यानी कि डी वी बराबर सिक्सटी डी टी। क्लियर। जब टाइम जीरो तो वेलोसिटी जीरो, देख लो टाइम जीरो तो वेलोसिटी जीरो, टाइम वन तो वेलोसिटी कितना भी। जब आप इंटीग्रेशन करके लिमिट वगैरह पुट करिएगा तो यहाँ से dx का इंटीग्रेशन x होता है तो dv का इंटीग्रेशन v हो जाएगा, सिक्स कांस्टेंट बाहर, t का integration t square by two, यानी कि six into t square by two limit zero से लेके वन, तो ये हो गया थ्री मीटर पर सेकेंड। क्लियर। तो इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी दोनों मिल गया। अब क्या करेंगे तो work डन बराबर लिख देंगे चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, यानी कि एम बाई टू बाहर V square minus U square. तो work डन बराबर मास वन के जी है तो वन बाई टू बाहर, वी की वैल्यू कितनी थ्री, तो थ्री का square nine minus zero, initial velocity zero है ना, तो यहाँ से कितना आ गया नाइन बाई टू, यानी कि फोर पॉइंट फाइव जूल। ये आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ये आपको JEE main 2017 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन बहुत आसान आता हो, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए तो क्वेश्चन निश्चित बनेगा, ठीक है। और आगे अब और कुछ क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जब तक इसको नोट कर लीजिए आप। चलिए दो क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग, ये दोनों भी जेईई मेन का ही पूछा हुआ क्वेश्चन है आपको, क्लियर। एक 2007 का, एक 2004। चलिए ये आपको 2007 का है। क्या बोल रहा है इसमें, particle is projected at 60 degree है ना, टू द हॉरिजॉन्टल, मतलब हॉरिजॉन्टल के साथ यानी कि एक्स एक्सिस के साथ, ये रहा एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, यहाँ ओरिजिन से कोई पार्टिकल होगा, मान लो उसका मास दिया होगा एम, ठीक, यहाँ ओरिजिन से कोई पार्टिकल उसका मास दिया है एम, उसको we velocity के साथ 60 डिग्री एंगल पे थ्रो किया गया। तो जब आप इस तरह से थ्रो करिएगा तो पार्टिकल का मोशन कैसा होगा, प्रोजेक्टाइल होगा, है ना। पार्टिकल का मोशन कैसा हो जाएगा, प्रोजेक्टाइल मोशन। क्लियर। आपसे बोला कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो के है, है ना, स्टार्टिंग में जो काइनेटिक एनर्जी है वो कितना है, के है। यहाँ पर ओरिजिन पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी कितना है, के। एट पॉइंट ओ, इस पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी बराबर कितना, तो हाफ एम वी स्क्वायर, और उसको बोल रहा है क्वेश्चन में कि ये के है, ठीक है, काहे कि ओ पॉइंट पर तो वेलोसिटी एम भी दिए थे।
आपसे पूछा कि kinetic energy at highest point, तो हाईएस्ट पॉइंट ये रहा, इसको बोल रहे हैं पॉइंट पी। हाईएस्ट पॉइंट पर प्रोजेक्टाइल मोशन में सिर्फ एक वेलोसिटी होता है जो कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी। वर्टिकल वेलोसिटी क्यों नहीं होगी? क्योंकि बॉडी इससे ऊपर नहीं गया है, इसका मतलब वर्टिकल वेलोसिटी नहीं है। तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितना, वी कॉस थीटा, यही होता है प्रोजेक्टाइल में काइनेमेटिक्स में आप पढ़े हैं। तो यहाँ v cos sixty degree, cos sixty कितना, वन बाई टू, तो ये वैल्यू कितनी हो गई, we by two, ठीक है। तो at highest point P, clear. आपसे पूछ रहा है कि एट हाईएस्ट पॉइंट कितनी वेलोसिटी होगी, तो आपको यहीं पर हाईएस्ट पॉइंट पी पर वेलोसिटी, वेलोसिटी जो है वो कितना हो गया, वी कॉस सिक्सटी, ठीक है, यानी कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी, वी बाई टू। तो वहाँ से आपको निकालना है काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी हम निकालना चाहते हैं पी पॉइंट पर, तो क्या लिखेंगे फॉर्मूला, हाफ एम वेलोसिटी का स्क्वायर। तो अब वेलोसिटी भी नहीं है, we by two है, तो we by two का स्क्वायर, क्लियर। इसको इस तरह से लिखो, we by two का स्क्वायर। तो ये कितना हो गया, ये हो गया आपको half M V square into one by four. यही हाफ एम वी स्क्वायर कितना है, तो के है, तो ये आपको कितना हो गया, के बाई फोर जूल, ठीक है। यानी कि हाईएस्ट पॉइंट पे जो काइनेटिक एनर्जी हो गई वो के बाई फोर जूल हो जाएगी आंसर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखो फोर्स कितना दिया, इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। Five I cap plus three J cap plus two K cap newton, इतना फोर्स लग रहा है किसी बॉडी पर, ठीक है, किसी पार्टिकल पर। यहाँ लिखा भी है इतना force is applied on over a particle which displaces it. इस फोर्स के कारण ये बॉडी डिस्प्लेस कर गया, कहाँ से, तो ओरिजिन से, क्लियर, ओरिजिन से डिस्प्लेस किया है। तो ओरिजिन का पोजीशन वेक्टर आप क्या लिख सकते हैं, यहाँ देखो ओरिजिन का अगर पोजीशन वेक्टर लिखना ही होगा तो हम क्या लिखेंगे, जीरो आई कैप और प्लस जीरो जे कैप, है ना। ओरिजिन से डिस्प्लेस करके हमने यहाँ तक ला दिया इस बॉडी को, तो आपसे पूछ रहा है कि work बताइए। तो जब फोर्स वेक्टर के टर्म में दिया हो तो work डन बराबर क्या लिखते हैं, F dot delta R vector, है ना, यानी कि work डन बराबर F vector dot R two vector minus R one vector. तो आर वन तो ये रहा और यही आर वेक्टर he are to है, यानी कि दूसरा पोजीशन वेक्टर ही are to बोलते हैं हम लोग, हमने आपको पढ़ाया भी है। तो यहाँ से लिख सकते हैं आप work डन बराबर F vector dot R vector minus R one vector equal to, force कितना है तो five I cap plus three J cap plus two K cap dot, इसमें से आप जीरो को घटाइएगा, जीरो आई को चाहे जीरो जे को, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये ऐसे का ऐसा ही रह जाएगा। तो यहाँ वैसा ही आप लिख दीजिए two I minus J. Dot product में हमने आपको पहले ही बताया कि आई वाला आई से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि पाँच दूना दस, plus into minus minus three into one three, यानी कि ये कितना हो गया प्लस सेवन जूल, ये आंसर हो जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जेईई मेंस के जो प्रीवियस ईयर के प्रॉब्लम्स थे, और आपने देखा कि जो भी कंसेप्ट हमने पढ़ा है लास्ट दो तीन वीडियोस में, उसी से ये क्वेश्चन जो है सो बहुत आसानी से सॉल्व हो रहा है, ठीक है। इससे बढ़िया क्वेश्चन हमने आपको इससे पहले वाली वीडियोस में कराए हैं, तो इनको आप अच्छे से एक बार देख लें। और भी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ बढ़िया क्वेश्चन हम लोग इससे भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम लोग और भी करेंगे, और नेक्स्ट वीडियो जब अपलोड करेंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे कि कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है, सेंट्रल फोर्स क्या होता है, ठीक है। और work energy theorem पे हम लोग कुछ क्वेश्चन और देखेंगे, ठीक है। अगर कोई डाउट हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp का लिंक है, आप वहाँ से डाउट पूछ सकते हैं। Thank you.